So hello investor, कैसे हैं आप सभी। तो आज की वीडियो में आपको मैं 500 रुपये से option trading कैसे करते हैं वो आपको लाइव दिखाने वाला हूं। लाइव मार्केट में आप देख सकते हो अभी मार्केट ओपन है, तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हो निफ्टी 50, यानी आज निफ्टी 50 डाउन है और आज हम निफ्टी 50 में ही ट्रेड करने वाले हैं। सो वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर आप एक बिगिनर्स है, आप सीखना चाहते हैं बेसिक बेसिक चीज़ें आपको बताने वाला हूं कैसे आप option trading कर सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। आप 100 रुपये से भी option trading कर सकते हैं, लेकिन आज हमारा टारगेट है कि 500 रुपये से हम option trading करके देखेंगे और देखेंगे कि कितना हमें प्रॉफिट होता है, कितना हमें लॉस होता है। आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलेगी कि मुझे क्या क्या गलती नहीं करनी है और आपको लाइव दिखाने वाला हूं। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो लैपटॉप में भी मेरा जो भी है ग्रो एप्लीकेशन ओपन है, ग्रो की साइट, एंड मैंने मोबाइल में भी ओपन कर रखा है। सो option trading करने के लिए आपके पास ये प्रोडक्ट टूल्स होना चाहिए। अगर आपने अभी डीमैट अकाउंट ओपन कराया है तो आपके पास ये नहीं होगा, इसको एक्टिवेट कर ले। उसके बाद देखो Future_option पर आपको क्लिक करना है। उससे पहले आपके पास बैलेंस भी तो होना चाहिए, तो यहाँ पर आपको लोगो पर क्लिक करना है और आपके पास कितना बैलेंस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। हमारे पास 160 रुपये हैं। मैं अभी ऐड मनी पर क्लिक करके ऐड मनी कर लेता हूँ। यहाँ पर ऐड मनी पर क्लिक करना है। जैसे हम ऐड मनी पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको पेमेंट डाल देनी है कि कितने पैसे आप ऐड करना चाहते हो। मैं यहाँ पर 400 रुपये ऐड करना चाहता हूँ और आपके बैंक अकाउंट से ये डिडक्ट हो जाएंगे जिस भी बैंक अकाउंट को आपने अटैच कर रखा होगा। सो ऐड मनी पर क्लिक करके आप ये बैलेंस ऐड कर सकते हो। डायरेक्टली आपको पिन डालना है, आपके वॉलेट में पैसे आ जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो हमारी पेमेंट सक्सेसफुली हो चुकी है। अब हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। डन पर क्लिक कर देना है। डन पर जैसे क्लिक करते हैं सो सबसे पहले आपको निफ्टी 50 पर या फिर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है Future_option पर। उसके बाद ओके पर क्लिक कर देना है एंड ओके पर जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप निफ्टी 50 या फिर बैंक निफ्टी दोनों में ही option trading कर सकते हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो इंडेक्स ऑप्शन भी देख सकते हो, कॉल पुट, पुट कॉल, इनका मतलब भी मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप बिगिनर्स हैं आपको निफ्टी 50 पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारा निफ्टी 50 का पेज ओपन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहले यहाँ पर 28 सितंबर की आपको डेट दिखेगी, यानी अभी 28 सितंबर है आज, यानी आज 28 सितंबर है। और जो भी ये कॉन्ट्रैक्ट आप देख रहे हो प्रीमियम प्राइस जैसे कि कॉल प्राइस है ना, ये आज तक ही वैलिड है। आज के बाद जो भी यही एक्सपायर हो जाएंगे। तो अभी मैं आपको इनके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ, आप बिगिनर्स हो, उसके बाद हम option trading. उसके बाद हम ट्रेड लेंगे और आपको लाइव दिखाएंगे प्रॉफिट और लॉस जितना भी होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो सितंबर 28, फिर उसके बाद अक्टूबर 5, फिर अक्टूबर 12 या 19, इनके बीच आप देखो 7-7 दिन का गैप है, है ना। यानी ये जो कॉन्ट्रैक्ट प्राइस होते हैं ये सिर्फ 7 दिन के लिए होते हैं, उसके बाद ये एक्सपायर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको दिखेगा कॉल प्राइस और यहाँ पर आपको दिखेगा पुट प्राइस। कॉल प्राइस का मतलब ये होता है कि आज मार्केट ऊपर जाएगा, जैसे कि आज मार्केट ऊपर जाएगा या नीचे। अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो हमें कॉल प्राइस बाय करना है। अगर हमें लगता है कि मार्केट आज नीचे जाएगा तो हमें पुट प्राइस बाय करना है। तो हमें लगता है कि मार्केट आज ऊपर जाएगा तो हमें कॉल प्राइस बाय करना है, ये आप समझ चुके होंगे। और हम भी आज कॉल प्राइस ही बाय करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे ना, ये काफ़ी आपको प्राइस मिलेंगे। देखो 2 रुपये, 2 रुपये 80 पैसा, 1 रुपये 90 पैसा, है ना। एंड यहाँ पर आपको एक पट्टा दिख रहा है, है ना, काला काला पट्टा, ये स्ट्राइक प्राइस है। यानी निफ्टी 50 का अभी प्राइस क्या चल रहा है, जैसे कि निफ्टी 50 का अभी प्राइस 19,691.85 55 इस तरह से एक्चुअल प्राइस हो रहा है। और यहाँ पर देखो डाउन है अभी 0.13%, 0.12-13% निफ्टी अभी डाउन है, ठीक है ना। अभी मैं आपको लाइव ट्रेड करके दिखाता हूँ। अगर आप कॉल और पुट के बारे में अच्छे से समझ गए कि कॉल का मतलब क्या होता है, पुट का मतलब क्या होता है। कॉल तब बाय करते हैं जब हमें लगे कि मार्केट आज ऊपर जाएगा, और पुट तब बाय करते हैं कि हमें लगे कि मार्केट आज नीचे जाएगा। अगर हम पुट बाय कर लेते हैं और मार्केट चला जाता है नीचे तो हमें होगा बेनिफिट, ठीक है ना। अगर हम पुट बाय कर लेते हैं और मार्केट चला जाता है ऊपर तो हमें होगा लॉस। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। स्टार्टअप में समझ में नहीं आएगा, मेरे साथ भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ था। थोड़े थोड़े दिन बाद आप जैसे जैसे वर्क करोगे इसमें option trading में आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, आपको समझ में आ जाएगा। तो अभी हम कॉल प्राइस को बाय करेंगे और ये प्रीमियम प्राइस है कॉन्ट्रैक्ट, ये सिर्फ आज तक ही है, उसके बाद ये ख़त्म हो जाएगा। 7 दिन तक का टाइम रहता है और आज लास्ट दिन है, 7वां दिन है, तो ये आज के कॉन्ट्रैक्ट प्राइस है। तो अगर आपको लगता है कि निफ्टी 50 आज 19,700, 19,750, 19,800 यहाँ तक आ जाएगी, तो आपको क्या करना है, कॉल प्राइस बाय करना है, ठीक है ना। आपको लगता है, आपको एनालाइज करनी है, उससे पहले किस में एनालाइज करनी है, देखो निफ्टी 50 में एनालाइज क्या करना है। निफ्टी 50 में आपको पता है ना कि देश की 50 कंपनी होती है। अब वो किस तरह का परफॉर्मेंस कर रही है आज, उसके बेस पर ही इसका प्राइस कम ज़्यादा होता है निफ्टी 50 का, क्योंकि उसका एवरेज है 50 कंपनी जैसा काम करेगी उसी तरह से निफ्टी 50 भी काम करेगी। अब 50 कंपनियां काम नहीं करेगी, डाउन है, 50 में से 20-30 भी कंपनियां डाउन है जो बड़ी बड़ी है, तो निफ्टी 50 डाउन जाएगा ही।
अगर आपको अच्छे से एनालाइज करना आ गया निफ्टी 50 तो आप बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। अगर आप ऐसे ही मॉर्निंग में उठकर निफ्टी 50 में 500 रुपये लगा दिए, 100 रुपये लगा दिए, आपने मतलब मर्जी से सोच लिया कि आज निफ्टी ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, फिर ये तो गैम्बलिंग हो गया। अगर आपको बिजनेस करना है, अगर आपको करियर बनाना है Stock Market में, तो देखो एनालाइज तो करना पड़ेगा। 50 कंपनियों को नहीं, लेकिन जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो टॉप पर है, 10-15 कंपनियों को तो एनालाइज करना पड़ेगा ना, क्योंकि वो कंपनी ऊपर जाएगी तो ही निफ्टी 50 ऊपर जाएगा। तो देखो चाहे डाउन जाए चाहे ऊपर जाए, प्रॉफिट तो हम दोनों में ही कमा सकते हैं, लेकिन डिपेंड आप पे करता है कि आपका अंदाज़ा सही है या गलत। जैसे कि मैं बाय कर लेता हूँ, मान के चलो मैं जैसे कि 1.30 1.25 वाला या फिर ये वाला या फिर ये वाला, आप किसी को भी बाय कर सकते हो, जैसे भी आपकी मर्जी। सो अभी ना हम बाय करने वाले हैं इस प्रीमियम प्राइस को, तो उसके बाद क्लिक करना है, उसके बाद आपको बाय पर क्लिक करना है। सो जैसे ही हम बाय पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको अच्छे से यहाँ पर देखना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो निफ्टी 28 सितंबर यानी 20,000 कॉल प्राइस, यानी आज हमें लगता है कि निफ्टी 50 20,000 तक या थोड़ी इससे नीचे आएगी, तो हम इसलिए कॉल प्राइस बाय कर रहे हैं। 28 सितंबर आज तक ये एक्सपायर, मतलब आज तक रहेगा ये। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो अभी 1.25 का है, 1.25 पैसे का है। डिलीवरी में हमें लेना है, इंट्राडे में भी ले सकते हो। डिलीवरी का मतलब ये हो गया कि आप इसको आज आज के लिए नहीं, काफ़ी दिनों के लिए ले रहे हैं, लेकिन ये तो आज आज के लिए ही है, लेकिन तब भी आपको डिलीवरी में ही लेना है। इंट्राडे का मतलब होता है कि आपको सिर्फ एक दिन के लिए इसको परचेज करना है, लेकिन डिलीवरी का मतलब होता है कि आज के लिए नहीं, काफ़ी दिनों के लिए, एक हफ्ता, एक महीना हो गया, ठीक है ना। अगर आप स्टॉक बाय करते हो, option trading में सिर्फ 7 दिन के लिए चलता है डिलीवरी, ठीक है ना। उसके बाद आपको क्वांटिटी दिखेगी, यहाँ पर देख सकते हो 50 क्वांटिटी, यानी जो ये प्राइस है ना, ये इनको इकट्ठा किया गया है। और जब ये 50 क्वांटिटी कितना अप्रोक्स यहाँ पर रिक्वायर्ड है, जैसे कि 105 रुपये, ये 50 क्वांटिटी है इस प्रीमियम प्राइस की, और इस प्रीमियम प्राइस की 50 क्वांटिटी का जो टोटल पैसा बना है 102 105 रुपये हमें पे करना है। ये हो गया एक लोट, एक लोट में 50 क्वांटिटी आती है। समझ गए ना कि एक लोट में 50 क्वांटिटी आती है और ये 50 ही हमें लेनी पड़ेगी। अगर हम एक क्वांटिटी लेंगे तो क्या घंटा हमें जो भी प्रॉफिट होगा, कुछ नहीं होगा, क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा कितना बढ़ जाएगा, 2 रुपये बढ़ जाएगा, 3 रुपये बढ़ जाएगा। तो हम क्या 1-2 रुपये के लिए आए हैं? नहीं, इसलिए ही 50 क्वांटिटी खरीदते हैं, है ना, क्योंकि थोड़ा बहुत बढ़े तो थोड़ा लगे तो सही कि थोड़ा हाँ भाई प्रॉफिट आया है, है ना। उसके बाद आपको मार्केट दिखेगा एंड मार्केट पे जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको लिमिट दिखेगा। अब लिमिट का मतलब ये हो गया कि इस प्रीमियम प्राइस, इस कॉन्ट्रैक्ट को मैं 1.30 में नहीं, मैं 1 रुपये में खरीदूंगा। जैसे ये 1 रुपये में आएगा आप 1 रुपये यहाँ पर टाइप करके बाय कर लोगे। जैसे ही ये 1 रुपये में आएगा आपका ये कॉन्ट्रैक्ट बाय हो जाएगा। लेकिन हम तो भाई मार्केट में ही बाय करेंगे। तो आपको यहाँ पर मार्केट कर देना है, डिलीवरी कर देना है। उसके बाद आप 2 लोट लेना चाहते हो तो 2 भी कर सकते हो। हम यहाँ पर 2 कर देते हैं, 3 कर देते हैं, 4 कर देते हैं। जैसे कि हम 4 करते हैं तो हमारा जो भी है 346। मैंने जैसे कि आपसे वादा किया था कि मैं 500 से करके दिखाऊंगा, तो हम यहाँ पर 500 ही लेंगे। जैसे कि 509 रुपये हमारे 550 रुपये यहाँ पर बन चुके हैं। देखो आपके सामने है 528 रुपये, ठीक है ना। अप्रोक्स यहाँ पर चार्ज भी देख सकते हो आप कि कितना कितना आपका चार्ज यहाँ पर लग रहा है। जैसे कि यहाँ पर ब्रोकरेज 1 ऑर्डर आपको 20 रुपीज़ देने ही पड़ेंगे, ट्रांजैक्शन चार्ज 0.20 पैसा, GST भी देख सकते हो, यानी ये आपके चार्जेस हैं। सो अभी हमने यहाँ पर 5 लोट लिए हैं एंड यहाँ पर हम इसको बाय कर देते हैं। यहाँ पर अप्रोक्स जो हमें पैसे देने पड़ेंगे लगभग 475, 60 इस तरह से प्राइस ऊपर नीचे हो रहा है। तो यहाँ पर हम बाय नो पर क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम बाय नो पर क्लिक करते हैं तो हमारा ऑर्डर यहाँ पर कंप्लीट बाय हो जाता है। सो हम डन पर क्लिक कर देते हैं एंड डन पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं सो हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाता है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आपको कितना रिटर्न यहाँ पर हो रहा है और कितना लॉस। सो अभी आप देख सकते हो लाइव आपके सामने मैंने यहाँ पर ट्रेड लिया है और जो मार्केट प्राइस है वो लगभग 1.40 का यहाँ पर 45 का है और जो एवरेज प्राइस वो 1.45, ठीक है ना। जो हमने ट्रेड लिया था वो 1.45 में और मार्केट प्राइस भी 1.45 में ही है। ना ही हमें यहाँ पर लॉस हो रहा है और ना ही हमें यहाँ पर प्रॉफिट। आप यहाँ पर देख सकते हो पोजीशन में आपको ये दिखेगा, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर लाइव ट्रेड यहाँ पर मैं कर रहा हूँ आपके सामने। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपने ज़्यादा पैसे लगा रखे हैं, सबसे पहली बात यह है कि आपको ज़्यादा पैसों से ट्रेड नहीं करनी है। अगर आप अभी सीख रहे हैं, यहाँ पर आपको 500 रुपये भी नहीं लगाने हैं, आप यहाँ से 100 रुपये में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं। अब आपको लगता है कि मेरे पैसे यार ज़्यादा डाउन चले गए हैं, ज़्यादा लॉस हो चुका है, आप लॉस को कवर कर बचाना चाहते हैं, मतलब आप अपने पैसों को बचाना। देखिए यहाँ पर बात यह है कि यहाँ पर सेकंडों के अंदर जीरो हो जाएंगे पैसे, ख़त्म हो जाएंगे, ख़त्म, और सेकंडों के अंदर ही ये डबल भी हो जाएंगे, है ना। देखो आपका लॉस तो अगर आपने 100 रुपये की ट्रेड ली है तो 100 रुपये का ही होगा, लेकिन प्रॉफिट कितना होगा ये अंदाज़ा नहीं है। लॉस तो आपका 100 रुपये का होगा, प्रॉफिट अनलिमिटेड है। अब देखो आपको लॉस ज़्यादा भुगतना नहीं है, आप ज़्यादा लॉस नहीं करना चाहते, उस स्थिति में आपको क्या करना है, उस स्थिति में आपको करना क्या है, आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिल जाते हैं, यहाँ पर add stop loss and target और दूसरा है पोजीशन डिटेल्स। ये तो हमें डिटेल्स दिखेगी कि कितने प्राइस हमने, कितना पैसा हमने इन्वेस्ट किया है, ठीक है ना। एंड यहाँ पर हमारी काम की चीज़ है वो ये है ऐड स्टॉप लॉस और टारगेट पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखो आपको करना क्या है, अगर आपको ऐसा लगे कि मेरे पैसे यार सारे डूब जाएंगे तो उस स्थिति में आपको स्टॉप लॉस यहाँ पर लगा देना है।
ठीक है ना। हमने कितने कितने में खरीदा था, 1.45 में। तो यहाँ पर आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो, जैसे कि तो मान के चलो मैं 1 तक का स्टॉप लॉस लगा देता हूँ। क्यों? क्योंकि देखो 1 से नीचे जाएगा ना ये तो हमारा ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा, इससे आपको ज़्यादा लॉस नहीं होगा। ये स्टॉप लॉस यही होता है, आपका जो पैसा है वो बच जाएगा। तो इस स्थिति में आप स्टॉप लॉस लगा सकती हो। अब टारगेट की बात आती है। टारगेट का मतलब ये होता है कि ये जो प्रीमियम प्राइस है, कॉन्ट्रैक्ट है, ये मान के चलो 5 रुपये तक जाने वाला है, तो यहाँ पर 5 रुपये लगाकर इसे आप सेल कर सकती हो। अब क्या होगा, अब दोनों तरीकों से आपकी पाबंदी यानी यहाँ पर बंधन हो चुका है। अब अगर लॉस होगा तो सिर्फ कितना, 40-45 पैसे का, ठीक है ना। लेकिन प्रॉफिट यहाँ पर आपने कितने का रखा है, टारगेट 5 रुपये तक का। ये 5 रुपये तक चला गया तो आपका सेल हो जाएगा ऑटोमेटिक। टारगेट क्यों लगाते हैं? टारगेट इसलिए लगाते हैं कि सारे दिन आप मोबाइल लेके ना बैठे रहो। दोनों तरह से पाबंदी हो चुकी है। या तो आपने भाई एक्सेप्ट कर लिया कि मैं यार इतने तक ही लॉस सह सकता हूँ, और यहाँ पर टारगेट भी आपने लगा दिया। अगर मार्केट आज ऊपर जाता है तो 5 रुपये तक जाता है तो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा। अब ऐसा भी तो हो सकता है कि मार्केट ऊपर 5 रुपये तक चला भी गया और उसी कंडीशन में, पहले वाली कंडीशन में आ भी गया, 1.45 में उल्टा आ गया, इसमें तो लॉस हो जाएगा यार। लॉस तो क्या होगा, लेकिन मौका तो चला जाएगा ना। तो उस मौके को अचीव करने के लिए, पाने के लिए टारगेट लगाया जाता है और सेल कर दिया जाता है। यहाँ पर सेल मैं कर दूंगा ना तो ये सब कुछ सेट हो जाएगा। 1 रुपये नीचे जाएगा या 1 रुपये तक पहुंचेगा ना तो सेल हो जाएगा। अगर ये टारगेट 5 तक पहुंचेगा तो भी सेल हो जाएगा। अब दोनों तरह से हमें बेनिफिट है। यहाँ से ये चीज़ ना आपको सीखनी पड़ेगी, ठीक है ना, अगर आप स्टार्टअप अभी कर रहे हो। वैसे ये वीडियो सभी के लिए थी पर ज़्यादा बिगनर्स के लिए थी। तो अभी देख सकते हो हमने भाई यहाँ पर ना 250 क्वांटिटी खरीदी थी और लोट कितने खरीदे थे, 5 लोट खरीदे थे हमने, ठीक है ना। अभी टोटल रिटर्न और जो भी है लॉसेस जो भी आपके सामने है, ठीक है ना। ये है option trading. बिल्कुल इसी तरह से आप option trading कर सकते हो। इसमें कोई ज़्यादा रिस्क नहीं है, लेकिन रिस्क तब होता है जब आपको कुछ पता ही नहीं है कि मैं करूँगा क्या, क्या करने वाला हूँ। रिस्क तब है जब आप बिना एनालाइज के मार्केट में उतरते हो। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल रिटर्न कितना है, कुछ भी रिटर्न यहाँ पर नहीं है। लेकिन मैं आप यहाँ पर थोड़ा सा वेट करता हूँ और आपको कुछ दिखाता हूँ कि अगर यहाँ पर रिटर्न होता है। तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइस यानी टोटल यहाँ पर रिटर्न जो अभी मिल चुका है 125, 137, यानी ये जो मार्केट प्राइस था इसका लगभग 2 रुपये तक हो गया था। सो यहाँ पर 150 रुपये तक पहुंच गया था। यहाँ पर इस पर क्लिक करना है आपको एंड यहाँ पर ना आपको ऐड स्टॉप लॉस और टारगेट दिखेगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे ना तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, देखो यहाँ पर स्टॉप लॉस के बारे में मैंने आपको बता दिया और यहाँ पर टारगेट का मतलब ये है कि इसका प्राइस अभी 2 रुपये है ना, ठीक है ना। और इसका प्राइस आप सेट कर दोगे 3 रुपये और उसके बाद आप सेल कर दोगे। अगर आपको लगता है कि ये 3 रुपये तक जाएगा तो आप यहाँ से टारगेट सेट करके सेल कर सकते हो। अगर आप इसे अभी सेल करना चाहते हो, आपको लगता है कि प्रॉफिट अभी हो चुका है, मैं इतना ही प्रॉफिट चाहता हूँ, तो इसको आप सेल कर सकते हो। सेल करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको एग्जिट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हम एग्जिट इसको करने वाले हैं, यानी सेल इसको करने वाले हैं। अभी मार्केट प्राइस देख सकते हो 2.05 इस तरह का प्राइस यहाँ पर घट बढ़ रहा है, तो हम यहाँ पर सेल कर देते हैं आपके सामने। तो अभी हम सेल पर क्लिक करते हैं तो हमारा यहाँ पर ऑर्डर सक्सेसफुली सेल हो जाता है। अभी आप यहाँ से ऑर्डर डिटेल्स देख सकते हैं एंड यहाँ पर आपको डन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको दिखेगा कि कितना आपको रिटर्न मिला है, कितना आपको प्रॉफिट हुआ है। तो यहाँ पर हमें 137 रुपये का यहाँ पर प्रॉफिट हो चुका है। सो दोस्तों बिल्कुल आप इसी तरह से option trading कर सकते हो। ओनली 100 रुपये से 200 रुपये से भी कर सकते हो। इसमें कोई ज़्यादा वो रिस्क नहीं है, लेकिन रिस्क तब है जब आपको पता नहीं है, आपको नॉलेज नहीं है इस चीज़ के बारे में, तब आपके लिए रिस्क है, ठीक है ना। और हाँ, एक बात आपको ध्यान रखनी है कि लोन लेकर बिल्कुल भी यहाँ पर ट्रेडिंग नहीं करनी है, क्योंकि ये रिस्की हो सकता है, ये पैसे आपके जीरो भी हो सकते हैं, है ना। ये आपको ध्यान में बात रखनी है कि आपको पहले सीखना है, उसके बाद ही आपको option trading करनी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको चीज़ समझ में आई होगी। कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो मुझे कमेंट करें, मैसेज करें, है ना। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सो अगली वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much, bye.